स्वागत है आपका लर्न कोडिंग विद भाई चैनल पे। मैं हूं rohit azad मलिक और भाई हम पढ़ रहे हैं React hook form validation. React hook form में हम डिपेंडेंसी इंस्टॉल करी है और भाई उसके मेथड्स हम पढ़ रहे हैं धीरे धीरे करके, ठीक है। तो भाई आज हम बात करेंगे फॉर्म रीसेट के बारे में कि फॉर्म रीसेट हम कैसे करते हैं React hook form validation में। और लास्ट क्लास में आपने देखा था फॉर्म स्टेट्स के बारे में कि हम form state की, हम फॉर्म की जो स्टेट, जो सबमिट स्टेट होती है उसको हम कैसे मैनेज करते हैं, ठीक है भाई। चलिए चलते हैं अपने कोड में। सबसे पहले तो देखो तो भी ना भाई आपने ना यहाँ पर ये registered control handle submit watch reset किया, ठीक है। तो ये ना रीसेट यहाँ पे आपको ना इंपोर्ट करना पड़ेगा। सबसे पहले तो हमारा रीसेट मेथड है हमारा, जो कि हमें फॉर्म के अंदर से मिलेगा रीसेट मेथड्स। अभी जो रीसेट मेथड है मुझे इसको कॉल करना हो तो, तो चलिए हम एक ना बटन क्रिएट कर लेते हैं और उस पर हम कॉल करते हैं। जैसे यहाँ पे मैंने एक सेट वैल्यू बटन बनाया था ना, हम इसको एक वैल्यू क्रिएट कर लेते हैं यहाँ पे रीसेट फॉर्म के नाम से, और यहाँ पे हैंड हैंडल रीसेट का एक इस पर फंक्शन कॉल करते हैं। सेकंड फर्स्ट स्टेप क्या था, मैंने रीसेट को इंपोर्ट किया था फॉर्म से। सेकंड स्टेप मैंने एक बटन क्रिएट, एक बटन बनाया मैंने रीसेट नाम से और उस पर ऑन क्लिक फंक्शन लगाया हैंडल रीसेट। अब अगर हैंडल रीसेट जब मैं यहाँ पे फंक्शन क्रिएट करूँगा, कॉन्स्ट मैंने एक फंक्शन बनाया फैट एरो से लेके और इसके अंदर मैंने रीसेट को कॉल कर दिया। अब ये रीसेट मेथड कहाँ से आया भाई, देखो यहीं से जहाँ से मैंने ये इंपोर्ट कराया था, ठीक है, फॉर्म के अंदर से रीसेट, यहाँ पे मैंने इसको रीसेट के कॉल करा दिया। फाइल को मैंने सेव किया, ब्राउज़र पे गया मैं, पेज को मैंने रीलोड किया। अब मैंने इसमें वैल्यू फील करता हूँ पहले तो, ठीक है भाई, at the rate Gmail dot com. देखो ये मैंने ना बाय डिफॉल्ट वैल्यू प्रीफिल्ड होके आई है पीछे से। अब नेम मैंने फील्ड किया rohit azad. अब इसके बाद भाई जो मैंडेटरी फील्ड थी वो मैंने फिल कर डाली और आपकी डेट ऑफ बर्थ भी मैंने फिल कर डाली। अब देखो जैसे ही मैंने रीसेट पे क्लिक करूंगा तो मेरा फॉर्म ना रीसेट हो जाएगा, ठीक है। सारी वैल्यूज़ मैंने रीसेट पे क्लिक किया, देखो मेरी सारी वैल्यू रीसेट हो गई, ठीक है। देखो सारी वैल्यू रीसेट हो गई, बट ये रीसेट नहीं हुआ। क्यों? क्योंकि ना ये पीछे से री इनिशियलाइज होके वैल्यू आ रहा है, बाय डिफॉल्ट वैल्यू है, इसलिए ये रीसेट नहीं हुई। अगर मैं इसमें वैल्यू करके नाम चेंज कर देता हूँ, ठीक है भाई, देखो अब मैं फिर से अगर फॉर्म को मैं रीसेट करता हूँ, मैंने यहाँ पे वैल्यू डाल दी रीसेट, देखो वैल्यू मेरी रीसेट होगी और मोबाइल नंबर मेरा देखो रीसेट होके पुराने वाला आ गया। क्यों? मान लो ये हमें तब काम करता है कि यूजर ने जो इनपुट डाला है मुझे उसको रीसेट करना है, ठीक है, और जो बाय डिफॉल्ट जो मेरी वैल्यू है जो मैंने उसको दिया है सिर्फ वो प्रीफिल्ड करके दिखाना है।
अब सपोज करो आप कोई फॉर्म है, कोई फॉर्म आप एडिट कर रहे हो, ठीक है, कुछ वैल्यू पीछे से आई, इनिशलाइज हो गया, आपने फॉर्म में बाय डिफॉल्ट दिखा दी और यूजर ने वैल्यू को चेंज किया, काफ़ी लंबा फॉर्म था, उसको नहीं पता चला यार कि पिछली वैल्यू क्या थी, पुरानी क्या है, दोबारा से वो फॉर्म को रीसेट करना चाहता है कि जो वैल्यूज़ है सिर्फ वो फिल फिल होके आ जाए, जो मैंने वैल्यू फिल किया, जो यूजर ने वैल्यू फिल की है वो वैल्यू मेरी ब्लैंक हो जाए, हट जाए। तो हम यहाँ पे यूज करते हैं। और एक हम कहाँ पे यूज कर सकते हैं रीसेट फंक्शंस, जब मेरा फॉर्म सबमिट सक्सेसफुल हो जाए अच्छी तरह से, जो यूजर ने वैल्यू डाली है सर्वर पे पहुंच जाए, उसके बाद मेरा फॉर्म रीसेट हो जाए, ठीक है भाई। तो वो हम कहाँ पे कॉल करेंगे, वो हम कभी भी जो मेरा मैंने जो सबमिट था ना भाई, कहाँ गया मेरा, कहाँ गया सबमिट, फॉर्म सबमिट, यहाँ कॉल नहीं करोगे आप कभी भी, यहाँ कॉल नहीं करना। वो कहाँ कॉल करना हमें, वो हमें कॉल करना है as a life cycle methods में, यानी कि जहां पर हमारा लाइफ साइकिल मेथड यूज होता है। कैसे, यूज इफेक्ट, मैंने यूज इफेक्ट यूज कर लिया और यूज इफेक्ट के अंदर मेरा फैट एरो फंक्शन गया एज ए कॉल बैक्स, और इसके बाद मेरी यहाँ पे डिपेंडेंसीज जाएगी। किसमें, देखो यहाँ पे ना लास्ट क्लास में हमने चार किए थे, submitting, isSubmitted, isSubmitSuccessfully. तो यानी कि जो सबमिट सक्सेसफुली है वो हमें ये बताता है कि मेरा फॉर्म अच्छी तरह से विदाउट एरर डाटा सर्वर के पास पहुंच गया, फॉर्म मेरा सबमिट हो चुका है। तो मुझे इस पे चेक लगाना है, तो मैं यूज इफेक्ट पे जाऊंगा, यहाँ पे इफ कंडीशन में मैंने चेक लगा दिया, इज सबमिट सक्सेसफुली हो जाए तो मेरा रीसेट जो मेथड्स है वो कॉल हो जाए। हमें यहाँ कॉल करना है। अब ये कब कॉल हो, ये तो ब्लैंक डिपेंडेंसीज है, यस, जब मेरा इस सबमिटेड की वैल्यू चेंज हो और रीसेट की वैल्यू चेंज हो। फॉर्म को मैंने सेव किया। अब हम चलते हैं ब्राउज़र पे, पेज को मैंने रीलोड किया और यहाँ पे मैंने वैल्यू फील कर दी rohit azad और भाई जी मेल डॉट कॉम और नेम मैंने डाल दिया rohit azad और मोबाइल नंबर भी मैंने चेंज कर दिया सतासी सतासी सत्ताईस एंड एज भी मैंने यहाँ पे चेंज कर दी और भाई डेट भी। अब देखो जैसे ही मैं सेव करूंगा और मेरा फॉर्म सक्सेसफुली सेव हो जाएगा विदाउट एनी एरर, सारी फील्ड कैप्चर हो जाएंगी, सर्वर पे पहुंच जाएंगी, मुझे फ्लैग चेंज हो जाएगा, तब मेरा ये फॉर्म ऑटोमेटिकली रीसेट हो जाएगा। मैंने सेव पे क्लिक किया, फॉर्म मेरा सबमिट हो गया सक्सेसफुली और फॉर्म मेरा रीसेट हो गया और वैल्यू जो पुरानी वैल्यू थी वो इनिशलाइज होके आ गई। यहाँ पे देखो मेरा ओल्ड मोबाइल नंबर आ गया और फॉर्म मेरा रीसेट हो गया। तो ऐसे आप ना रीसेट को यूज कर सकते हो। अभी और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि हम कस्टम तरीके से बना सकते हैं, अच्छा तरीके से फॉर्म यूज कर सकते हैं, वो हम ना आपको मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा, लेकिन यहाँ पर आपका रीसेट का कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए। ठीक है भाई, धन्यवाद आपने मेरी वीडियो देखी। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो अभी लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। नहीं तो भाई वीडियो देखो और मज़े लो और भाई अपने स्किल को बढ़ाओ। ठीक है भाई, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद आपका।